बढ़ते साइबर क्राइम को लेकर चंदिगर्ड पुलिस जगा जगा अवेरनेस केम्प लगा रही है आज चंदिगर्ड के लेंटे मोल में अवेरनेस का केम्प लगाया गया कि ताकि लोग जो है साइबर को लेका अवेर हो सके इस वक्त हमारा साथ सब इंस्पेक्टर सुरेश कुमार जी मुझूदा सर आज केम्प लगाया गया है लोगों को अवेर करने के लिए मोटीव क्या इसका आपके माध्यम से मैं यह कहना चाहूँ हूँ कि हमारा मोटीव जो है साइबर स्वस्था मिशन जो हमने स्तारा ग्यारा दो यार एकिस पर शुरू किया था आज उनको एक साल हो चुकिया है और थ्रूआउट दी इयर हमने जो अवेरनेस करी है साइबर क्राइम के बा अक्टूबर का मत जो होता है वो थ्रूआउट इंडिया मनाया जाता है अवेरनेस का उसको भी हमने इसको में इंक्लूड किया था और इस उपलक्स में जो है आज यह अवेरनेस कैम्प के दुरान लोग समस्या लेके काफी जाद आये थे कि मिरसा सर यह हो गया मिरसा बिज कि पब्लिक जो है इसकी यूस्टू होगी है तो किसी ना किसी के साथ भी सोचल मीडिया या फाइनेशल फ्रॉट्स जो है वो बढ़ते जा रहे हैं और ऐस पर माई एक्सपीरियंस हमने जो एक्सपीरियंस देखे है हम इस अवेरनेस कैम्प में पिछले तीन साल से मैं खु लोगों को पता लग गया कि हमने फ्लाड़े जगे रिपोर्ट करनी है एक दूसरा पॉइंट हमने देख्या कि वही लोग जो है इस चीज़ से अवेर नहीं हो रहे हमने बचना कैसे है आई कोश्य हमने देखी इसके अंदर की जैसे कि आप जो जो मतलब किस तरह की कंप्ले है में सबसे ज़्यादा वो यह है कि एक सिंपल एसमेस आता है हर सीट तकरीबन हर दो सिनियर सीटिजन को छोड़के तीसरे पर लगा हूँ आप कि वही आपका जो एलेक्ट्रिक सीटी बिल जो है कनेक्शन है वो डिसकनेक्ट हो जाएगा तो इसमें वह पढ़ने के बाद हर सीटिजन ने वो पैनिक हो जाता है कि रात का टाइम है और रात को साढ़े नोब जे हमारा कनेक्शन डिसकनेक्ट हो गया बिजलीगा तो हमारी को प्राड़म आजाएगी बहुत जादा तो वो जो है उस पे इमिजियंटली रियक्ट करता है उसमें नमबर दिया होता उस किसे उनको नमबर मिलता है कैसे मतलब कहां से ये सरकल पूरा घूम रहा है सरे में इस जामतारा जो है जारखंड बिहार वेस्ट बंगाल ये जो है मेवात एरिया जो है यहां पर बहुत ज्यादा है ये और वहां पर जब हमारी टीम्स जो जाती है रेड के लिए केसिस के अंदर रेड मारते हैं इन कॉडिनेशन विद अधर स्टेट पुलिस तो आप वहां देखोगे कि वहां पूरे के पूरे गाओं अब लगा लोगी कि अगर एक जिले में वहाँ पर दस गाओं है तो साथ गाओं जो है इसी यही काम करते मिलेंगे आपको और उनका जो एक्सपर्ट हो जाते हैं और पड़े लिखे इतने हैं निवो तो यह जो एरिया है यह ज्यादा इसमें एक्टिव है इस तरह से सर लोग बच सकते हैं इस क्राइम से सर उसके बारे में तोड़ा सर लोगों को जावरू कर दीजी देखे इस से बचने का एक सबसी अच्छा करीका यह है कि यह जरूरी नहीं है कि आप जो अपने मोबाइल पर कोई भी कॉल आई उसको अटेम्ट करें इडिज अप टू यू मिनिमाइज दी रिसेविंग कॉल्स इंपोर्टन्ट उसी को दो इंपोर्टन्स उसी को दो जो आपके लिए बहुत जरूरी है आज के इलेक्टिक सिटी बिल के साथ साथ है कि यह कैनेडा वाला भी चल रहा है जो कि जिसके नोंस ऑस्टेलिया कैनेडा फॉरन कंट्री में बैठे हैं उनको कॉले आती हैं कि आपके जो लड़का है वो किसी लड़ाई में वहाँ पर इंवाल्व हो गया है और वहाँ पर जो लोग क्रॉस चेक कर लेते हैं फोन करके अपने बेटे को या रिलेटिव को मुशली केसे में जो है वो एकदम टेंस हो जाते हैं और इमेजेटली जो एकाउंट नमबर देते हैं उसमें पैसा जमाकरा देते हैं अखिर में सर लोगों क्या मैसिज देना चाहेंगे आप हमार भी उसके कोई भी इन्फरमेशन अपनी शेयर ना करें अगर फ्रॉड हो जाए तो उसके लिए हमारा जो गौर्मेंट ओफ इंडिया ने एक नमबर चलाया है 1930 1930 आप उस पर रिपोर्ट कर सकते हो अगर आपको यह नमबर याद नहीं तो आप 112 पर जाके कॉल करके हैल्प ल लेकर के अगर आपके साथ फ्रोड हो जे 1039 1930 पर कॉल करके इमीजेट पुलिस को इंफॉर्म करें ताकि औरोपियों को जल्द पकड़ा जा सके चंडिगर से मनीश कुमार की रिपोर्ट जी यह आज हमारा साइबर स्वच्था मिशन के तैट जो हमारा मुहीं थी आज एक सा कम्प्लीट हुआ है और एस साल के दुरान हमने जो भी पिछली यह जो पिछली भार जो गारा आई और जो मजूदा कम्प्पोरे चल रही हैं cyber crimes related और जो भी इनके टिप्स जो दिये हैं इसके बारा में हमने अच्छा की चर्चा की है लोगों के साथ और लोगों को अवेर किया है इसमें हमारे अभी जो इंटरन्स हैं जो वलंटियर हैं जिरको हम cyber soldiers बोलते हैं उनको भी हम साथ लेके लोगों को अवेर कर रहे हैं और उ को अवेर हुए हैं और साथ की साथ की साथ की साथ की साथ की साथ की साइबर क्राइम भी थोड़ा बढ़ा है और अवेर नेसके चलते कई कंपलेंट्स ऐसी होती हैं भी और उनके साथ कराइम हुआ नहीं होता तो ट्राइ कर रहा है तो साथ की साथ वो अवेर होते हुई उसकी निफ्लमेशन भी हमें देते हैं रिजी सर एक लोन को लेकर जिस तरीके से चार पांच जार का लोन दिया जाता है और तो इसके काफी क किया और वो चाइनीज लोन एप थी और जो फेक लोन एप गुगल पे पे मिल रही थी तो उसके बाद हमने जो इस पे काम किया तो 33 लोगों को गरिफतार किया जिनमें एक चाइनी भी इन वालो था और लोगों का कम से कम 17,8 लाग रपय हमने वहां से जमा भी बराम्द भी किया जो साइबर है कि चाइनीज गरिफतार किया है चाइनास का अभी लिंक लगता है जुड़ रहा है क्योंकि वो चाइनीज और पैसा भी हमारा काफी हवाला के जरीए बार गया है तो वो सभी इसकी वारे इंकुरी चल रही है अभी तक हमारे पास एक इलेक्रिसिटी बिल का फेक मेसेज आता है भी आपका बिल ड्यू है और सड़े नौ बज़े या कभी टाइम देके अपका बिल अपना कनेक्शन विजली का काड़ दिया जाएगा तो इस तरह की बहुत कंपलेंट्स आ रही है दूसरा एक जॉब फ चैनेडा कालिंग या फोरॉरनर बनके तुम्हारा बच्चा या तुम्हारा भाई प्रोब्लम में हैं कोई वकील बनके कोई डॉक्टर बनके या इस तरह के करके इमोचनल लेवल पे लोगों को लाकर और पैसे को ठगा जा रहा है जिस तरह किसे परसंद के पे पेमेंट आ इस तरह के भी इंडारी हैं और वह सबसे पहले वह पेमेंट उसमें डालता अकाउंट में उसके बाद फिर अकाउंट डाल वापिस लिए आपस लिए अपस इन्फरमेशन वो ठीक्र लेता है और आपके अकाउंट से ही काफी पैसा चला जाता है अगर ऐसी कोई कोई कंप् और अपनी इंफर्मेशन शेयर नहीं करेंगे, तो हम बैटर रहेंगे, अधर्वाइज हम कहीं न कहीं फैनेंशली और और भी कहीं तरीके के नुकसान जेल सकते हैं.